उत्तर प्रदेश का आगरा जाना जाता है ताजमहल के लिए और इसलिए लोग इसे बातों बातों में ताज नगरी भी कह देते हैं. लेकिन अब यहाँ कुछ ऐसा शुरू हुआ है जिसे देखने के लिए पर्यटक यहाँ खिंचे चले आएंगे. दरअसल आगरा में हॉट एयर बलून सफारी की शुरुआत हो गई है, वो भी आज से ही. आगरा में आयोजित ताज महोत्सव कार्यक्रम में इस बार हॉट एयर बलून को शामिल किया गया है. पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए ही पर्यटन विभाग की ओर से हॉट एयर बलून सफारी को शुरू किया गया है.
पर्यटन की दृष्टि से इसे देखा जाए तो ये एकमात्र ऐसा एक्टिविटी है जिससे बहुत सारा टूरिज्म बढ़ता है। टूरिस्ट को इसके लिए नाइट स्टे एक्सटेंड करना पड़ता है। टूरिस्ट यहाँ पे रहते हैं आगरा में, नाइट स्टे करते हैं, खर्च करते हैं। इससे जो छोटे व्यापार है वो डेवलप होते हैं, जिसको माइक्रो एंटरप्राइज कहा जाता है, यानी कि ट्रैवल का बिजनेस, होटल्स का बिजनेस, रेस्टोरेंट्स का बिजनेस। तो यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा। तो हम उत्तर प्रदेश सरकार का और हमारे आगरा के प्रशासन के बड़े ही धन्यवाद करना चाहते हैं कि उन्होंने इस तरीके की एक पर्यटक एक्टिविटी को आगरा में लाया, जिससे एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगा, टूरिज्म बढ़ेगा और अंतर्राष्ट्रीय टूरिज्म यहाँ पर एक अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर पाएगा और बहुत अच्छा डेवलप होगा।
ऊंचाई की बात की जाए कितना ऊंचाई तक उड़ सकता है ये?
ये बलून पाँच हज़ार की ऊंचाई तक उड़ सकता है, लेकिन आगरा एक डिफेंस जोन है तो यहाँ पर ऊंचाई जो रहेगी इस फ्लाइट की केवल दो हज़ार फीट रहेगी।
लैंड की बात की जाए तो किस तरीके से?
देखिए, लैंडिंग के लिए ये हॉट एयर बलून हवा के रुख की तरफ चलता है। जैसे कि आज ईस्टर्ली विंड्स है, यानी हम वेस्ट की तरफ जा रहे हैं आगरा की तरफ, तो पैंतालीस मिनट्स फ्लाइंग के बाद एक अच्छे से उचित स्थल पर, जहां पर हम जैसे खड़े हैं, इस तरीके के स्थल पर इसे लैंड किया जाता है।
आगरा जिला प्रशासन की ओर से शुरू किए गए इस हॉट एयर बलून की सफारी की किराए की अगर बात की जाए तो एक बार में कुल छह लोग इसमें सफर कर सकते हैं, जिसका प्रति व्यक्ति के हिसाब से तेरह हजार पाँच सौ रुपए के हिसाब से टिकट रखा गया है. ताज नगरी आगरा में पर्यटक हवा में रहकर ताज और आगरा का भ्रमण कर सकेंगे. पहले दिन इसमें यात्रा करने वालों का क्या कहना है, सुनिए.
बहुत ही हर्ष का विषय है कि हॉट एयर बैलून भी लाया गया है। ये एक ऐसी एक्टिविटी है जो सामान्यतः अभी भारत में ज़्यादा प्रचलित नहीं है और आगरा जो एक पर्यटन की नगरी है, बड़े पर्यटन की नगरी है, उसमें इस तरह की एक्टिविटीज़ की बहुत अधिक ज़रूरत है। जितनी एक्टिविटीज़ होंगी, जितना टूरिस्ट अट्रैक्शन होगा, टूरिस्ट अट्रैक्शन के साधन होंगे, उतना ही टूरिज्म यहाँ बढ़ेगा। मैं प्रशासन का धन्यवाद देता हूँ कि आगरा में इस एक्टिविटी को लाए और हम हर्षित हैं कि हमको इसका एक्सपीरियंस करने का मौका आज मिला है।
हर्ष का समय है आज कि आगरा के अंदर हॉट एयर बैलून की स्टार्टिंग हो रही है। आगरा के प्रशासन, आगरा के टूरिज्म डिपार्टमेंट और माननीय मुख्यमंत्री जी का हृदय से आभार करते हैं कि आगरा के लिए जो सोचा है अच्छा सोचा है. इससे आगरा में इंडस्ट्रीज में बहुत ज़्यादा स्कोप नहीं है due to Taj trapezium zone. कम से कम पर्यटन जोन बना दिया जाए. पर्यटन की दृष्टि से जो भी ये एक्टिविटीज हो रही हैं वो बहुत लाभदायक हैं. इससे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट बहुत बड़ा रोजगार का अवसर मिलेगा.
तो अगर आप इस बार आगरा जाए तो ये बलून राइड लेना ना भूले. किराया मात्र तेरह हजार पाँच सौ रुपए.